महराश्ट के पालघर में संतों की हत्या पर भिवाद अभी चल ही रहा था कि उत्तर परदेश के बुलन शहर से साध्यों की हत्या की वारदात सामने आपी आरूफे के बुलन शहर में एक शक्स ने मंदिर परिसर में दो साध्यों की धारदार हत्यार से हत्या कर बताया जारा की हत्या की इस वार्दात को जब अंच्याम दिया गया स्वक्त दोनों सादू सोय। उस आधार पे उस बातें इसके दिमाग में रही होगी। जिसके आधार पे इसके द्वारा आज सुबह किसी समय आकर के तलवार से इन दोनों बावाओं की हत्या कर दी गई। इसी बात पर स्थाने निवासी क्या कहते हैं सरा वो भी सुन लीचे। सरी ये सुनते हैं कि किसी नसरणी ने या नसरणी है वैसे हमारे गांपा ये उसी पर सक जाहर करा जा रहा है बाती इनकी धारदार हत्यार से दो सादू की अंदर पर कर दी गई है रात। कब से रह रहे हैं के सादू हैं ये जागिन दास नाम के सादू हैं जो भधेशी से आए थे करीब 15 साल पहले और एक सेवा दास हैं जो गहां कनवरा के रहने वाले हैं वो करीब 5-6 साल से यहां पर रहते हैं तो इस मंदर की सेवा पूजा करते हैं और पगोना से पासमे दगरो उसे आसपलस के गाउं से धिक्चा वर्पी करके अब घटना है पुलन शेहर में अनूप शेहर कोथवाली शेत्र की पगोना गाउं में एक शिव मंदिर शिव मंदिर में रहने वाले 55 वर्षिये सादू जगंदास और 35 वर्षिये सादू सेवा दास की हत्या करते हैं जब ग्रामीन मंदिर पहुँचे तो साद्मों के शव खून से लतपत में गाउंवलों ने आरूपी को पकड़ लिया इस सूचना के बाद पूरी इलाके में ह जब सकत का रवाई सुनेशित करने के निर्देश दिया इस वीडियो पर आपनी अपनी राय रखे सादी इस वीडियो को शेयर कीजिए और हैट्वाइन्स यूपी को अभी सब्सक्राइब कीजिए